Hello everyone, welcome to our YouTube channel. In this video we will discuss the chelating ligands and chelates. Last video में हमने डिस्कस कर लिया था वर्नियर कोऑर्डिनेशन थ्योरी, उसके कुछ पोस्टुलेट्स देखे थे, उनका हमने एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशंस देखे थी, ऑल थिंग्स। अब इन दिस वीडियो हम देखने वाले हैं Chelating ligands एंड chelates, ठीक है। तो जो Chelating ligands और chelates है ना, वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टू या थ्री मार्क्स में क्वेश्चन पूछ सकता है कि डिफाइन चीलेट लिगेंड। कई बार तो वन मार्क्स वाले क्वेश्चंस में भी आ सकता है आप कि डिफाइन करो what is chelate ligand, and two या थ्री मार्क्स में आएगा तब सबसे पूछ सकता है कि factor affecting the stability of chelate, उसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो वो ऑल थिंग्स हम डिस्कस करने वाले हैं इन टूडेज वीडियो। देखो चीलेट लिगेंड क्या होता है, सिंपल देखो फर्स्ट हमने पता चल गया कि लिगेंड्स क्या होता है। लिगेंड वो होता है जो, जो डोनेट करता है कुछ पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन मेटल को, ठीक है। हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था कि डिफरेंट टाइप ऑफ लिगेंड होते हैं, वो यूनिडेंटेंट भी होते हैं आपके पास, बाइडेंटेंट, ठीक है, पॉलीडेंटेंट। यूनी मीन्स वहाँ पे एक ही लिगेंड का मतलब वन ही डोनेट करने वाला है, ठीक है। जैसे वाटर है आपके पास, वहाँ पे ऑक्सीजन वन ही एटम है जो डोनेट कर सकता है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन या कुछ भी जो भी इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। बाइडेंटेंट में क्या होते हैं, बाई मीन्स टू, जहाँ पे टू डोनेट करने वाले हैं। फॉर एग्जांपल इन का केस होता है, इथेन वन टू डाइमीन है, ऑक्सलेट है, जहाँ पे टू साइट होती हैं डोनेट करने की। पॉलीडेंटेंट मीन्स काफ़ी ज़्यादा साइट्स होती हैं, मैनी साइट्स होती हैं डोनेट कर सकने की इलेक्ट्रॉन पेयर को। तो चीलेट का केस कम आता है जब आपके पास बाइडेंटेंट हो, ट्राइडेंटेंट, पॉलीडेंटेंट सो तब आता है आपके पास चीलेट। चीलेट में क्या होता है, रिंग की फॉर्मेशन कर लेते हैं लिगेंड मेटल के साथ में और वो स्टेबिलिटी को बढ़ा देते हैं कॉम्प्लेक्स की, ठीक है। तो फर्स्ट हम पढ़ने वाले कि चीलेट लिगेंड क्या, तो हम बोलेंगे कि विहन जब कोई भी बाइडेंटेंट या पॉलीडेंटेंट लिगेंड वो किससे अटैच है, दो या दो से ज़्यादा donor atom, metal ion same रहेगा, सेम मेटल आयन, और वो फॉर्म क्या कर रहे हैं, एक रिंग स्ट्रक्चर। तो उसको जो भी लिगेंड ये एक रिंग स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो उसको हम क्या बोल देंगे, Chelating ligand, ठीक है। जो भी कॉम्प्लेक्स होगा उसको हम चिलेट बोल देंगे and the process is called chelation. Chelating ligand are multidentate ligand होते हैं जो उन कोऑर्डिनेशन सेंट्रल मेटल आयन एक रिंग की फॉर्मेशन कर लेते हैं। जैसे आप एग्जांपल देख सकते हो, जैसे ईन का एग्जांपल ले रखा है, ईथेन वन टू डाइमीन। देखो जब उसने कॉम्प्लेक्स नहीं बनाया था तब ये स्ट्रक्चर थी, जब उसने चिलेट की फॉर्मेशन कर ली तो यहाँ पे एक रिंग की फॉर्मेशन होगी, टू टाइप यहाँ पे आपके पास कंबाइन हो चुकी है, ठीक है, एक रिंग बन गई। तो वैसे ही हम ऑक्सलेट का केस दे सकते हैं या डिफरेंट और एग्जांपल्स ले सकते हैं। जैसे आप नेक्स्ट एग्जांपल्स दे रखे हैं, जैसे कोई कॉम्प्लेक्स है C O N S two like that, oxalate का है, यहाँ पे भी एक चिलेट की फॉर्मेशन हो रही है। जैसे एक ई डी टी होता है, एक large complex six coordination number nickel वाले में, तो ये भी चिलेट बना सकते हैं, ठीक है। तो आपको एग्जाम्पल्स थोड़े से पता होनी चाहिए कि क्या है। अब नेक्स्ट आता है आपके पास factor affecting the stability of chelates. जो हमारे पास जो चिलेट की फॉर्मेशन करने हैं ना कोई भी कॉम्प्लेक्स, तो उनकी स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। तो कुछ फैक्टर होते हैं जो डिसाइड करते हैं कि स्टेबिलिटी इंक्रीज क्यों हो जाती है, व्हाट्स रीज़न। तो फर्स्ट आता है चिलेट इफेक्ट। चिलेट इफेक्ट क्या होगा, जो भी कॉम्प्लेक्स है ना चिलेट लिगेंड, जो भी चिलेट लिगेंड होगा, जैसे इथाइलिन डाइमीन है या ऑक्सलेट है, जो फॉर्म हो रहा है, ठीक है। देन किससे, मोनोडेंटेट वाले से। मोनोडेंटेट वाले तो कर ही नहीं सकते चिलेट की फॉर्मेशन, तो मोनोडेंटेट वाले से जो बाइडेंटेट वाले हैं जो चिलेट की फॉर्मेशन कर रहे हैं उनकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है, ठीक है, ग्रेटर हो जाती है। तो जो इनहेंस जो स्टेबिलिटी होती है ना कॉम्प्लेक्स की, जो चिलेट लिगेंड को लिए हुए हैं, तो उसी को हम जो इफेक्ट शो कर रहे हैं उसको हम चिलेट इफेक्ट बोल देते हैं। फॉर एग्जांपल इन्होंने एक्सपेरिमेंटली भी साइंटिस्ट ने ये प्रूफ किया है। जैसे उन्होंने क्या देखा, निकल टू पॉजिटिव स्टार्टिंग में देखो सिक्स अमोनिया तब एक कॉम्प्लेक्स, सेकंड वाले में ई एन तब एक कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन। अब यहाँ पे जो लॉग बीटा की वैल्यू दे रखी है ना, ये मेजर कर रही है स्टेबिलिटी को, जितनी ज़्यादा लॉग बीटा की वैल्यू होगी उतना ही ज़्यादा मॉलिक्यूल स्टेबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कि ई एन जो अमोनिया वाले केस में तो क्या बन रहा है एट पॉइंट सिक्स वन, लेकिन जो ई एन है इथेन वन टू डाइमीन वाले केस में eighteen point two eight means two times greater है। तो मीन्स क्या हुआ यहाँ पे कि जो इन हमें पता बाइडेंटेट लिगेंड है एक चिलेट की फॉर्मेशन कर सकता है, बट जो अमोनिया है वहाँ पे एक ही साइड से है नाइट्रोजन, वो चिलेट की फॉर्मेशन नहीं कर सकता। तो हमने देखा कि जो चिलेट है ना, जो भी चिलेट कॉम्प्लेक्स है, तो उनकी स्टेबिलिटी ग्रेटर हो रही है जो यूनिडेंटेट वाले से, ठीक है। तो इसकी जगह हम और भी एग्जांपल एक देख सकते हैं कुछ भी। अब ये तो हमने देख लिया कि चिलेट वाले की ज़्यादा हो रही है। अब वो सेकंड पॉइंट आता है कि नंबर ऑफ चिलेट रिंग कितनी है, chelate ring zero one two three, तो उसके साथ क्या वेरिएशन हो रहा है कि चिलेट रिंग बढ़ रही है तब आपकी स्टेबिलिटी पे इफेक्ट क्या होगा वो हमें देखना है। तो ये डिसाइड करके देखा, एक सिंपल सा पॉइंट आपको माइंड में ध्यान रखना है कि number of larger the number of chelate ring, जितनी ज़्यादा चिलेट रिंग कॉम्प्लेक्स में ज़्यादा होंगी उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी कॉम्प्लेक्स की इंक्रीज हो जाएगी। मीन्स डायरेक्टली रिलेशन है, larger the number of chelate ring larger the stability. जैसे यहाँ पे एग्जांपल दे रखे हैं तो आप देख सकते हो, यहाँ पे जीरो वाली में तब देखो स्टेबिलिटी कम है, लेकिन वन आई तब आपकी स्टेबिलिटी और इंक्रीज हो गई, ठीक है। हाँ, तो ये आप कॉम्प्लेक्सेस की हेल्प से कुछ देख सकते हो कि चिलेट रिंग के साथ क्या वेरिएशन हो रहा है। अब देखो नंबर एक थर्ड पॉइंट आता है आपके पास size of chelate ring, means जो चिलेट रिंग की साइज स्मॉल है लार्ज है उसके साथ क्या वेरिएशन है। तो एक्सपेरिमेंटली ये प्रूव करके देखा है कि जो फाइव मेंबर्ड वाली रिंग होती है ना वो ज़्यादा स्टेबल होती है सिक्स मेंबर्ड वाले से, ठीक है। बट इसका केस वाई ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमें पता है कि जो सिक्स मेंबर्ड वाले होते हैं ना, जब हम ये जो रिंग फाइव मेंबर्ड में तो क्या होता है कि वो सिंपल है ना, सिंगल बॉन्ड से ही ज्वाइन होती है रिंग में, ऑल बॉन्ड मेटल से वाले। लेकिन जो सिक्स मेंबर्ड का चिलेट का केस आता है ना, तो उसमें डबल बॉन्ड और अनसेचुरेशन आ जाती है, ठीक है, जो इन रिंग के अंदर अनसेचुरेशन आने से वहाँ पे क्राउडिंग बढ़ जाती है। तो ये कुछ थ्री फैक्टर हैं जिसकी वजह से हमारे पास क्या हो जाता है, सिक्स मेंबर्ड वाले की स्टेबिलिटी कम हो जाती है यहाँ पे, ठीक है। तो ये फैक्टर क्या दे रखे हैं कि यहाँ पे एक तो जो वर्क लगाना पड़ता है ना हमें इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो कोऑर्डिनेशन को, मतलब एटम को बॉन्डिंग में लाने के लिए मेटल के एटम के साथ में, तो जो सिक्स वाले में ज़्यादा वर्क की हमें रिक्वायर होती है, ठीक है, क्योंकि रिंग ऑफ साइज वहाँ पे ग्रेटर हो रहा है तो यहाँ अनस्टेबिलिटी आ जाती है थोड़ा सा चिलेट इफेक्ट में। और सेकंड जो कंसनट्रेशन होती है ना लिगेंड की ज़्यादा लार्ज चिलेटिंग वाले में, वो थोड़ी सी इंक्रीज कम हो जाती है, रिड्यूस्ड हो जाती हैं। एंड एक डिफ़िकल्टी होती है हमें, जो नॉन क्राउडिंग रिंग फॉर्मेशन है ना, वो थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है, तो सिक्स मेंबर्ड वाले कम होते हैं, ठीक है। और लार्जर जो बल्कियर लिगेंड होते हैं ना, वो लेस स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। जो छोटे लिगेंड होते हैं ना, वो बड़े अच्छा सा कॉम्प्लेक्स बना सकते हैं, तो स्टेबिलिटी उनकी ज़्यादा होती है, क्योंकि बल्कियर ग्रुप में आ जाते हैं तो वहाँ पे थोड़ा रिपल्सन का केस अराइज हो जाता है। तो ये इसके रीज़न थे। तो इस वीडियो में हमने ये पढ़ा है कि चिलेट लिगेंड क्या होता है, चिलेशन इफेक्ट क्या होता है, उसके फैक्टर इफेक्टिंग क्या है। तो हमने थ्री पॉइंट्स डिस्कस किए कि चिलेट रिंग क्या होगी, number of chelate ring, size of chelate ring पे कैसे वेरिएशन होगा। I hope आपको समझ आया होगा। कोई क्यूरी हो तो कमेंट कर सकते हो। Thanks.